राज्यपाल को काले झंडे दिखाने पर पाँच और लोगों को जेल भेज दिया गया है। जेल भेजे गए एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं के परिजनों ने उनके साहस की सराहना की है। साथ ही हर मुसीबत में उनके साथ खड़े रहने का आश्वासन भी दिया है।
राज्यपाल और डिप्टी सीएम के काफिले को काले झंडे में नामजद एनएसयूआई के पाँच कार्यकर्ताओं ने आत्मसमर्पण किया है। आत्मसमर्पण करने वालों में एनएसयूआई के राष्ट्रीय मीडिया संयोजक पंडित अपूर्व शर्मा, प्रदेश महासचिव अंकुश गौतम, ललित त्यागी, सतीश शिकरवार और आशीष शर्मा शामिल हैं। पुलिस का दावा है कि कई दिनों से एनएसयूआई कार्यकर्ताओं पर गिरफ्तारी का दबाव बनाया जा रहा था, जिसके बाद मुकदमे में नामजद पाँच छात्र नेताओं ने थाना हरिपर्वत पहुंचकर सरेंडर कर दिया है। आत्मसमर्पण से पहले एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने दीवानी चौराहे पहुंचकर भारत माता की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। माल्यार्पण के बाद एनएसयूआई कार्यकर्ता दल बल के साथ थाना हरिपर्वत पहुँचे। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ता और पदाधिकारी भी बड़ी संख्या में मौजूद रहे। जेल भेजे जाने से पहले एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने योगी सरकार पर निशाना साधते हुए आगे भी आंदोलन जारी रखने का ऐलान किया है।
गिरफ्तार करके जेल भेजा जा चुका था। पुलिस के प्रयासों के कारण आज दबाव बनाकर हम लोगों ने पाँच लोगों को सरेंडर के लिए मजबूर कर दिया था। तो पाँच लोग सरेंडर हो गए हैं। कुल नौ में से छः अब जेल जा चुके हैं। तीन और लोगों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास जारी है।
आपको बता दें कि दीक्षांत समारोह से वापस लौटते समय छात्र नेताओं ने डिप्टी सीएम और राज्यपाल के काफिले को काले झंडे दिखाए थे, जिसमें नौ लोगों को नामजद किया गया था, जिसमें से गौरव शर्मा को पहले से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। पूरे मामले में छह लोगों को जेल भेजा जा चुका है, जबकि तीन नामजद अभी भी फरार चल रहे हैं। सी न्यूज़ के लिए योगेश त्यागी की रिपोर्ट।